नमस्ते दोस्तों, sushmareallifevlog में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और जो भी मेरे छोटे भाई बहन हैं उनको प्यार भरा आशीर्वाद और मेरे माता पिता और बड़े भाई बहन को चरण स्पर्श। तो चलिए आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। और दोस्तों, एक तरफ हमारा चावल हो रहा है और एक तरफ दाल मैं रख दे रही हूँ। दाल चावल रोटी और चोखा मैं आज खाने में ही बनाई थी। तो दोस्तों चोखा हम बनाए थे, आलू दाल है, उस दाल में हम आलू छील के दो तीन पानी से अच्छे से धुल के और उसी दाल में हम आलू डाल दिए थे। तो दाल के साथ साथ आलू भी पक गया था, तो हम चोखा बनाए थे। तो दोस्तों इस समय हम जो दाल का झाग होता है वही हम निकाल रहे हैं। निकाल देते हैं तो जब सीटी आती है तो दाल का पानी जो छिरछिराता है वो नहीं वैसे होता है। और हम आलू डाल दे रहे हैं। और दोस्तों ये जो आप लोग हमारा किचन देख रहे हैं, ये मेज़ मैं बनवाई थी खाना बनाने के लिए। और पहले दोस्तों यहाँ तख्ता था, तो तख्ते पे बनाते थे तो उसमें देवका लग गया था, तो इसलिए तख्ते को निकाल दिए। उस पर फिर खाना बनाने लायक था नहीं वो, तो हम यही मेज़ बनवा लिए हैं। इसमें भी देवका लग गया है। तो दोस्तों मैं दाल में हल्दी और नमक ऐड कर दी हूँ और अब चावल चेक कर ली हूँ और धीमी आंच पक करके चावल रख दी थी। चावल हो गया है। तो चोखा बनाने के लिए हम टमाटर भुने नहीं हैं, पानी में हम टमाटर को उबाल लिए हैं कुछ इस तरह से। तो दोस्तों टमाटर हमारा खूब अच्छे से हो गया था, एकदम नरम, उसका छिलका आराम से एकदम उतर गया था। तो मेरा दाल चावल रोटी हो गया है। तो दाल में से हम आलू निकाल लिए हैं और टमाटर छील रहे हैं। और देखिए दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे से टमाटर का छिलका उतर गया। तो भून नहीं पाए अगर तो ऐसे भी बना सकते हैं। और तो हम इसका जो जहाँ से डंठल था वहाँ थोड़ा काट करके निकाल दे रहे हैं। और चोखे में हम इसे सिंपल सा चोखा बना रहे हैं, सिर्फ लहसुन प्याज और मिर्चा बस। तो चोखा जब बनाए तो बगैर मिर्चे का पहले बना दिए थे, तो अनाया के लिए भी बगैर मिर्चे का निकाल दिए थे। इसके बाद हम लोग मिर्चे वाला खाते हैं, बड़े हैं, तो इसलिए अपना कटोरी अनाया देखिए रख दी है कि हाँ हमें इसमें निकाल दीजिए। तो मैं इसमें उनको निकाल दी हूँ चोखा। और दोस्तों इतना चोखा है और दाल चावल रोटी।
तो दोस्तों लेके बैठे हैं हम लोग खाना खाने। तो मेरे बच्चे हैं, मेरे साथ ही खाना खाते हैं। जब तक मैं खाना नहीं खाती हूँ बच्चे मेरे नहीं खाते हैं। और जिस थाली में मैं खाती हूँ तो उसी थाली में मेरे बच्चे खाते हैं, दूसरे बर्तन में नहीं खाते हैं वो लोग, इसलिए इतना खाना लेके बैठे थे हम।
आज मैं अपने बरामदा की लिपाई कर दे रही हूँ।
उसके लिए दोस्तों हम mitti भिगा दिए थे फोड़ के और उसमें gobar भी डाल दिए थे बाल्टी में और फिर घोल लिए हैं और कपड़ा लेके और अच्छे से हम लिप दे रहे हैं। और जो भी मेरे भाई बहन, मेरे माता पिता मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। और जो भी मेरे भाई बहन मेरा साथ दे रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों ऐसे ही अपना साथ बनाए रखिए और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करिए और मेरा मनोबल बढ़ाते रहिए ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी से अच्छी वीडियो ला सकूं। तो दोस्तों उस तरफ से मैं नहीं पा रही थी तो इसलिए मैं इस तरफ से आके थोड़ा सा लीप दी हूँ किनारे से और फिर आ गई हूँ इस तरफ। अब लिपाई कर ले रही हूँ। इसके बाद और अभी हमें नहाना है और काम करना है। तो दोस्तों गांव से हूँ मैं, तो मेरा भी सपोर्ट करिए आप लोग। और दोस्तों लीपने के बाद हमारा बरामदा कैसा लगा देखने में आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा हमें। और दोस्तों एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। और लीपने के बाद कुछ समय बाद दोस्तों बादल घेर लिया था और ये थोड़ा बारिश भी हुआ, ज़्यादा बारिश नहीं हुआ। मैंने आप लोगों को के साथ वीडियो शेयर की है, बनाई हूँ वीडियो। तो हमें तो लगा कि अगर बारिश हो जाएगी ज़्यादा तो कैसे सूखेगा, लेकिन बारिश नहीं हुआ और हवा चल रहा था तेज़, थोड़ा सा बारिश हुआ थोड़ा थोड़ा। ये गांव के कामकाज हैं दोस्तों। और लिपते लिपते मुझे थोड़ा टाइम हो गया था। और जो चारपाई है हमारी, तखत है, इसको मैं हटाई नहीं थी, इसके नीचे ऐसे ही लिप दी थी, चारपाई के नीचे भी ऐसे ही लिप दी मैं।
और दोस्तों वीडियो में कहीं भी कोई भी कमी नज़र आए तो हमें कमेंट में बताइएगा दोस्तों, मैं सुधारने का प्रयास करूंगी।
और दोस्तों लीपने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहा है बरामदा हमारा। सामान जो था इधर उधर वो भी हट जाता है, साफ़ हो जाता है लिपाई करते समय, तो बहुत अच्छा लगता है देखने में। और देखिए दोस्तों ऐसा लग रहा है बरामदा हमारा। और इसके बाद यही हवा तेज़ चलने लगा, बारिश थोड़ा बहुत हुआ। अभी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ।
और दोस्तों अनाया का आप लोग देखिए, इनको बारिश में बहुत अच्छा लग रहा था, अभी भाग रही थी तो मैं बुला ली, समझाई हूँ, फिर नहीं गई वो।
नमस्ते दोस्तों, आप लोगों ने देखा हमने आज लिपाई कर दिया है बरामदे की अपनी, और इसके बाद गए हैं, नहाए हैं, बर्तन धुले हैं और जो काम था उसको कर ली चुके हैं। अब शाम का टाइम है ये, अब चल रहे हैं हम खाना बनाने शाम का। तो आज तक का मेरा ब्लॉग यही तक था और हम मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में। और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा आप लोगों को मेरी वीडियो।